नमस्कार आप देख रहे हैं नाशनल वोईस आपके साथ मैं हुश्च ब्रासुमन साथ राज्य और 51 सीटें जी हाँ पांचवे चरण का मतदान आज हो रहा है और इस वक्त की बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं अयुद्या से जहां पर वोट डालने पहुँचे महंत हनुमान गड़ी ने एक बड़ा बयान दिया है राम लला का मंदिर यहां नहीं तो क्या मक्का में बनेगा ये कहा है ग्यान दास ने हम चाहते हैं कि राम लला का मंदिर आयुद्या में बने ये ग्यान दास ने कहा है पूरे हिंदुस्तान में एक ही मुद्दा है राम लाला का मंदर राम लाला तंबू में विराज रहे हैं ये नेताओं की देन है हमको चाहिए कि राम मंदर और कुछ नहीं चाहिए राम मंदर जब बनेगा तो पूरे देश में विकास होगा राम मंदिर बनने से प्रकाश भी होगा ये पूरा बयान महंत ग्यानदास का है वोट डालने के लिए पहुंचे थे और उस वक्त मीडिया से बातचीत करते हुए ये बयान उन्होंने दिया है राम मंदिर का मुद्दा एक बार फिर से चुनावों के दर्मया वोटिंग एक तरफ पड़ रही है और दूसरी तरफ ये मुद्दा फिर से एक बार सब के सामने है मीडिया के सामने ये कहा है ग्यानदास ने पूरे हिंदुस्तान में पूरे बिस्व में एक ही मुद्दा है राम मंदिर रामलला का मंदिर लेकिन लाल तंपूनु बिराज रहे हैं इन आताओं का देन है रामलला का मंदिर हम चाहते हैं रामलला का मंदिर अगर रजो झ्यम नहीं बने गाता हमक् touched Kapol बनेगा है और इसी खबर पर हमारे समवादाता रिशी गुपता हमारे साथ जुड़ गये हैं रिशी बीच चुनावों में ये बयान आया है महंत ग्यानदास का क्या माइने है इसके किस अंदर्व में ये बयान दिया उन्होंने क्या पूछा गया था उन्होंसे पूछा गया कि आप किस मुद्देप कर रहे हैं तो उन्होंने कहा यानि कि अगर नेताओं की कमी वो बता रहे हैं तो एक तरह से सारी पार्टियां जो हैं वो कटगरे में नजर आती है अगर बीच चुनावों के दर्मियान ये बयान उन्होंने दिया है और कोई आम आदमी अगर ये बात करता है तो उसके अलग माइने हैं लेकिन महंत ग्यानदास अगर ये बयान दे रहे हैं तो क्या असर पड़ सकता है इसका इसकी बात करें तो बहुत बड़ा फर्वार्टा फिक्ता क्योंकि ये वोट डालने पहुचे थे वहाँ पर काफी संग्जा में लोग मौजूद भी थे उन्होंने इसाफ तक साफ दोर पर कहा कि राम मंदिर जो नहीं बन रहा है इसमें नेताओं की बली कमी है क्योंकि अगर नेता लोग चाहेंगे तो राम मंदिर आवश्र बन फक्ता है चलिए शुक्रिया आपका इस जानकारी के लिए तो एयोध्या से एक खबर आपको हम बता रहे हैं महंत ग्यानदास वोट डालने के लिए आये थे और उसी दौरान उनसे पूछा गया कि कौन-कौन से मसले हैं जो की बहुत महत्तपूर है जब बात अयोध्या की आती है तो राम मंदिर का मसला अपने आप जहन में आ जाता है महंत ग्यानदास ने ये कहा कि राम मंदिर हमें चाहिए और कुछ नहीं चाहिए और अगर आज राम लला टेंट में विराजमान है तो इसके पीछे की वजह राजनीतिक पाटियां है इसके पीछे की वजह सियासत है और इसी लिए उन्होंने आज वोट डालने के दर्मियान इस तरह का बयान दिया है और इस पूरे बयान पर इसके साथ ही जो चुनाओ आज हो रहा है साथ राजों में 51 सीटे हैं जहां मतदान हो रहा है इन तमाम मसलों पर हम बात करेंगे इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में शौकात अली जुड़ गया है समाजवादी पार्टिक योर से शौकात अली साब जो पी अमने बड़ी खबर दिखाई है और ये बयान भी सुनवाया महंत ग्यानदास का वो वोट डालने के लिए पहुंचे थे उन्होंने मीडिया से बात करते हुए जब उनसे पूछा गया कि ये मुद्दे कौन कौन से हैं उन्होंने ये कहा कि राम मंदिर बनने से विकास होगा राम मंदिर बनने से प्रकाश होगा लेकिन इसके साथ ये भी कहा कि आज अगर राम लला टेंट में विराजमान हैं तो इसके पीछे राजनीतिक पार्टियां हैं सियासत है और ये भी कहा कि राम मंदिर चाहिए इसक कि लिए पर हैं इस तरह के बयान का लाजमी हो गया है और रही बात राजणेतिक पार्टी ने उसका वीरोध नहीं किया बनाने के महामला कोर्ट में विचारा दीने और सब से जाधा बहुमत से जीत कराई भारती जनता पार्टी जो बार बार वाद दोहराती थी कि मैं आँग और जब उनसे कोई बात करने को त्यार होता है कि आपने क्या किया आद तक कौन सा एवेंटमेंट लाए या नहीं लाएं एवेंटमेंट में की बात की या नहीं की तो कहते हैं देखिए कोर्ट में मामला विचारा दीन है और जब कोर्ट फैसला लेगा तो हमें लगता है कि आ आचारी जी खुद बना लेंगे, महंतर जी खुद बना लेंगे, आप किया हो सकता नहीं पड़ेगी, तो वो कहीं न कहीं ये इस वक्त जो बयान है उनका वो जो डर्व था आज जलक रहा है। सच्चाई से औगत कराने का काम नहीं कर रहता है, अभी तक मेनिफेस्टों में रहता था और बड़े दावे सिभारती जनता पार्टी ये दावा करती आई, कि हम जैसे ही सत्ता में आएंगे, रामंदिर बना देंगे, और कई बार ये बहांसलों में उन्होंने कहा है कि हम सत् हो जाएगा, तो मुझे लगता है, ये संत समाच आपका इंतजार नहीं करेगा, या मुझे सियासत करने का आरूप आप ये कैसे समझ रहे हैं, कि इनके बयान से सिर्फ बीजपी को नुकसान हो सकता है, नहीं देखे, मैं सुप्रा जी सीज़ को बाद बाद दोरा रहा हूँ कि सबसे बड़ा फाइदा इसलिए उनको होता है, या नुकसान उनको होगा, क्यों राम मंदर की एकर सबसे जादा किसी पार्टी ने बात की, तो वो भार्ती जनता पार्टी थी, और आज वो आगर र मात्मूर बयाने मात्जी का, क्योंकि वो मैसेज देना चाहा रहे हैं जंता को, कि देखिए, ये लोग छल रहे थे और मैं ये बता रहा हूँ बार बार आपको दढ़सा रहो, ये चीज़ महन जी दढ़सा रहे हैं, कि ये मंदिर नहीं बनाएंगे, और मंदिर जो कोट के म अधिम से ही बनना है, तो हमें लगता है कि इनको ओड भी नहीं मागना चाहिए था, तो महन जी के इस बयान से एक चीज़ तो साफ इसपस्ट होती, कि उन्होंने संतों को भी नहीं छोड़ा ठगने में, ठेक है, एक और बड़ी खबर आ रही है, लखनव से एक खबर आ रह रही है, ये बड़ी चूप मानी जा रही है, इस वक्त की बड़ी खबर आपको हम लखनव से बता रहे हैं, बूथ पर तैनात सुरक्षा कर्मी मस्ती करते हुए नजर आए हैं, मोबाइल पर मूवी देखते हुए, वाटसेपर चैट करते हुए ये सुरक्षा कर्मी नजर इस वक्त की एहम खबर आपको बता रहे हैं, एक तरफ जहां सुनिश्चित करने का दबाव है कि जो इलेक्षिन है वो शांती पूरवक तरीके से बिना किसी रोप्तों के, बिना किसी गड़बडी के संपन्न कराया जा सके, वहीं दूसरी और ये भी खबर आ रही है, पोलि आते पूरवक मतदान करवाने के लिए, रोक टोक मतदान करवाने के लिए वहां पर तैनात किया गया है, वो मोबाइल पर मूवी देख रहे हैं, वाटस अप चैट कर रहे हैं, और उसके बाद ही सवाल खड़ा हो रहा है, कि एक तरफ एवियम की खराबी की खबर है और सुरक्षा कर्मी और दूसरी तरफ लोग लाइनों में इंतिजार कर रहे हैं, मोहनलाल गंज में इवियम की खराबी की शिकायत मिल रही है, अब इसे ठीक कराने की कोशिश की जाएगी, लेकिन देखिए बहुत महतपूर है, क्योंकि अगर इवियम खराब होता है, ठीक है उसे दुरुस्त करा लिया जाता है, लेकिन इस बीच जो वोटिंग प्रभावित होती है, जो लोगों की परिशानियां बढ़ती हैं, उसकी जिम्मदारी कौन लेगा, ये भी बहुत बड़ा सवाल है, और इसलिए जहां कहीं भी इस तरह की खबरे आ रही हैं, इवियम खर रहे हैं, जो सुरक्षा कर्मी हैं वहाँ पर वो किस तरह से बेसुध हैं, बूत मर क्या चल रहा है, इससे उनको कोई लेना देना नहीं है, बलकि वो मोबाइल पर चैट कर रहे हैं, वीडियोस देख रहे हैं, और ये अपने आप में एहम है, आपती जनक भी है, एक तरफ लाइनों में लोग खड़े हुए हैं, उन्हें कोई परिशानी नहों, ये सुनिश्चत करने के बजाए, पुलिस कर्मी जो हैं, अपने आप में ही मस्त है, मोहनलाल गंज में इवियम खराब होने की खबर आई है, उसे दुरुस करने की कोशुश की जा रही है, लेकिन दू जो वहाँ पर लोग हैं लाइनों में खड़े हुए, उन्हें क्या दिक्कतें आ रही हैं, किस तरह की दिक्कतें आ रही हैं, इससे उन्हें कोई मतलब नहीं है, बूत 240-241 की ये घटना है, देखिए बड़ी संक्या में वहाँ पर लोग मौजूद हैं, लाइनों में लगे कि बाकी जगहों पर क्या हालाद होंगे और इस वक्त विन्य कटियार अपनी बात रख रहे हैं मीडिया के सामने हम उन्हें सुनने ज़रा कि इवियं का अरुस्य को मतर्ब नहीं है और यह इवियं कर बार जब हानने लगते हैं तो एवियं परी आरोप लगाते और कोचेने करते हैं राम मंदिर मुध्या आपके इस एजिंडे में है कितना लगता है कि आपकी शरकार आएगी और राम मंदिर पर इस पर कले कड़ तो विन्य गटियार को आप सुन रहे थे और बीजय पी के तमाम नेता यही कह रहे हैं कि EVM के बारे में बातें इसलिए की जा रही है क्योंकि विपक्ष को हार का डर सता रहा है इसलिए EVM की गडबड़ी की बातें हो रही हैं और चुकी आयोध्या में मतदान है इसलिए राम मंदर के मसले पर बार बार नेताओं से सवाल पूछा जा रहा है और इतना बड़ा मसला है जो हर चुनाओं से पहले गर्माता भी है लेकिन इस चुनाओं से पहले चोकी BJP का जो रुख है वो नर्म दिखाई दिया इसलिए लोग सवाल पूछ रहे हैं कि कब बनेगा आखिर राम मंदर और इस पर जवाब यही है कि यह मसला कोट में है पिछली बार आपको याद होगा जिस जोर शोर से इस मसले को उठाया गया था चुनाओं से एन पहले BJP का रुख नर्म नजर आया और इसलिए अब सवाल पूछना लाजमी है कि क्या ये मसला ठंडे बस्ते में चला गया है और उसके प्रचार के दर्मियान इन चुनावों से पहले आपको याद होगा प्रचार के दर्म्यान जस्तर के बयान दिये गए बड़े नेताओं के ओर से वो नेता तमाम पार्टियों के हैं खासतोर से आप याद कीजिए जो बयान प्रधान मंत्री की ओर से या उत्रप्रदेश के मुख्य मंत्री की ओर से दिया गया उस पर बार-बार बात हुई और इसलिए ये सवाल पूछा जा रहा है कि क्या एहम मुद्दों से भटक गया है इन चुनावों में निताओं का ध्यान और जो तमाम नितागन हैं वो वोट डालने के लिए आज पहुंच रहे हैं आप देखिए साथ राज्यों की 51 सीटें हैं जहां पर मतदान आज हो रहा है जैंत सिनहा पहुंचे हुए हैं वोट डालने के लिए और इसी तरह की तमाम तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं अलग-अलग जगहों से सामने आ रही है पांचवें चरण का मतदान ये जारी है 51 सीटें हैं और इस बीच उतकर्ष तना भी हमारे साथ जुड़ गए हैं वरिश पत्रकार हम उनसे भी बात करेंगे और एक रियाक्शन में उतकर्ष जी आपसे उस पर लेना चाहती हूँ जिस पर हम लगातार बात कर रहे हैं तमाम नेता पहुंचे हुए हैं तस्वीरे हम इच पिछ में दिखा रहे हैं सुधी अंद्र बदोरिया पहुंचे हूँ हैं वोट डालने के लिए उतकर्ष जी अभी हमने एक बयान दिखाया था महंत ग्यानदास का वोट डालने के लिए पहुंचे थे आयोध्या और उनसे जब पूछा गया कि कौन-कौन से मसले हैं उन्होंने ये कहा कि राम मंदिर का मसला सबसे महतपून है राम मंदिर बनना चाहिए वो चाहते हैं कि राम लला टेंट से मंदिर में विराजमान हो और अगर अभी तक नहीं बना है मंदिर तो इसके पीछे सियासत है पार्टियों की और वो चाहते हैं बस यहीं चाहते हैं कि राम मंदिर बने और कुछ ना हो राम मंदिर बनने से व उठेगा क्योंकि भारती जनता पार्टी ने राम मंदिर अंदोलन के जरिये ही सत्ता हासिल की थी और हमेशा से पॉलिटिकल एजेंडा राम मंदिर का बीजेपी नहीं बनाया था तो अब अगर नहीं बन पाया है और संत और महंत सवाल उठा रहे हैं तो जो बात जाएगी व प्रदेश में कहीं कोई दो राय नहीं है और ये भी सही है कि बीजेपी ने अपनी जितने भी कैमपेन किये तो एक बार एक वक्त ऐसा आया था जब ये कहते थे कि जब अटल जी की सरकार बनी थी और फिर ये सवाल हुआ तो बोले कि पूर्ण बहुमत की सरकार नहीं है इस में आपने देखा होगा कि पांच साल तक भारती जनता पार्टी के नेताओं ने राम मंदिर को लेके कितने गोल मोल बयान दिये हैं कई बार कोशिश की गई इवन जब चुनाओ आज हो रहा है तकरीबन साथ-ाठ महीने पहले एक बार कोशिश भी हुई राम मंदिर के मसले को गरम करने की और रजज्दा में बहुत बड़ा जूटान भी हुआ लेकिन वो उस तरह से बन नहीं पाया तो जो मूमेंटम नहीं बन पाया तो उसके बाद फिर बीजेपी किनारे होती गई अपने आपको किनारे करती गई और आज नतीगा है कि महनत ग्यानदास का जो ब बहुमत मिल जागा तो हम आरडिनेंस ला देंगे ये कर देंगे वो कर देंगे बहुत सारी भ्रमवाली चीजें तो अब जिन लोगों के लिए राम मंदिर एक पॉलिटिकल मुद्दा है जिन वोटरों के लिए भी एक पॉलिटिकल मुद्दा है वो निश्चित तोर पर न पूरा विवात पहुँचे और उन्हें भी निजात मिले ये जो हर साल के चुनाओ दर चुनाओ जो सियासत होते हैं इस पर उससे निजात मिले इस स्वाब कि आपको लगता है कि इस चुनाओ में आयुद्या के लोगों के जहन में वाक़ ये मुद्दा है देखे आयोध्या के लोगों के जहन में मुद्दा है और दो तरह से है लेकिन समझना पड़ेगा एक तो जाहिर सी बात है कि अगर वो मंदिर बनता है तो आयोध्या के भीतर आजपास की एकॉनमी डेवलप होगी वो एक अलग सवाल है उसके साथ ब्यूटिफिकेशन होगा बहुत सारी चीजे होंगी लेकिन दूसरा जो सवाल है कि पिछले 35 सालों से आयोध्या के लोग तंग आ चुके हैं और हमेशा कंसेंट्रेशन जब हो जाता है पलिटिकल कंसेंट्रेशन आयोध्या के उपर हो जाता है तो उनकी रोजमर्णा की जिंदगी पर असर पढ़ता तो बात के दिनों में भले ही आयोध्या में भारती जिंता पार्टी जीतने लगी लेकिन ऐसा नहीं है कि आयोध्या में कंटिनिवस पर्मानेंट सीट बन गई हो बीजेपी की हमेशा वो खत्रे में रही है और आयोध्या का जो आम नागरिक है उसमें बहुत छोटा समुद आये ऐसा है जो बहुत ही फैनेटिक लाइन लेने की लेने तक जा सकता है लेकिन एक बड़ी तादाद ऐसी है जिनके लिए दूसरे सवाल ज़्यादा है में अध्या में इंडस्री नहीं है अध्या में डेवलप्मेंट नहीं है जाहिर बात है लोग चाते हैं कि सियासत से ध्यान हटे जरा तो जो असल मुद्धे हैं जो विकास के मसले हैं वहाँ पर रोटी कपड़ा मकान के मसले हैं बिजली सड़क के मसले उस पर ध्याना है प्रयंका गुपता मारे सा जुड़ गई हैं कॉंग्रोस पार्टिक्योर से आपका बहुत स्वागत है माम और सवाल आ कि बीजेपी इस मामले में सॉफ्ट हो गई और उसके बाद आप लोग भी इस मसले को चुनावों से पहले बहुत जोर सोर से नहीं उठा पाए ऐसे आप लोग भली कहते हैं कि बीजेपी के मैनिफेस्टों में ये मसला है लेकिन बीजेपी गंभीर नहीं है सिर्फ सियासी कि फाइदा लेना चाहती है लेकिन एक बार अगर बीजेपी की और से ये कहा गया कि कि वो कोट के फैसले का इंतिजार कर रहे हैं उसके बाद हमने नहीं देखा कि आप बहुत जोर से इस मसले को उठा रहे हों इलेक्शन से ठीक पहले कि कोट के फैसले का जो इंतजार है वो सभी को है सभी राजनातिक पार्टियों को है सभी नेताओं को है पूरी देश की जनता को है पर इसमें बीजेपी का क्या महत्रपूर भूमिका है वो आप देखते बनती है कि अपनी मनेफिस्टों में बड़ा बड़ा लिखते हैं कि हमारा जो एजंडा है वो जो है राम मंदिर है अच्छा ओपी सिंग साब को सुन लेते हैं हम पहले इसके बाद मैं आपके बास आती है हम आपको सुनवाएंगे पूरा बयान ओपी सिंग साब का बहुत महत्पूर्ण है लेकिन प्रेंका जी आप बात पूरी कीजिए जब ये मुद्दा आता है तो इनके मैनिफेस्टों में ये बड़ा बड़ा लिखा चाता है कि हम राम मंदिर बनाएंगे मंदिर वही बनाएं जो है ये अपने मैनिफेस्टों में भी लिखते हैं जनता को भी बरगलाते हैं पर जब समय आता है कि केंद्र की सरकार और राजी की सरकार दोनों में इनी का राज्य होता है फिर भी ये असमर्थ होते हैं मंदिर के मुद्दे बर बात करने में भी आज प्रधान मंत्री जी जाकर भी मंदिर में रामलला के दर्शन नहीं कर पाते हैं पर क्या वो जो है देश विदेश की सभी मस्जिदों के दर्शन जरूर करते हैं तो इससे आपके दो चेहरे साफ उजागर होते हैं कि देश की जंता को बरगलाने और मुद्दों से भटकाने की राजनीती अगर किस पार्टी ने की है तो वो बीजेपी पार्टी है आज देखिए जिस तरह से मंचों पर खड़े होते हैं पर वो बेरोजगारी की बात नहीं करते हैं वो किसानों की बात नहीं करते हैं तो सिर्फ एरस्ट्राइक की बात करते हैं वो बात करते हैं नहीं है तो इस बात की नही पूछा जाता है जो उससे ही मतलब अपनी जनता कोई भी सवाल पूछे आज जनता पूछे या विपक्च पूछे तो वो उसको राश्ट्र द्रोही बता देते यह लोगतंतर के लिए और बड़ा खत्रा है कि जब हम अपनी बात कह नहीं सकते सवाल नहीं कर सकते तो लोगतं पूछती हूं कि यह सारी जीज़े लोगतंतर के लिए खत रहा है आज जनता समझ चुकी है कि यह जुमलों की राजनीती करते हैं मंच पर खड़े होकर इनके पास विकास गिनाने के लिए नहीं होता है पर यह जरूर गिनाते हैं कि जो स्वरगी राजीव गांदी हैं उनक पर इतिहास में तमाम लोग लेकिन वरतमान में क्या समस्याएं हैं जनता की आज के क्या मुद्धे हैं उन पर ध्यान बहुती कम लोगों का है झाल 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 झाल